मित्रो आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके और हमारे यूटूब चैनल प्राचीन परंपरा पर मित्रो भैरव पुराण के अनुसार यदि कोई भी कुत्ता आपके घर के सामने पिसाब करके चला जाता है तो इस तरह की घटना आपके निकर जीवन में क्या सुब घटित हो सकता है या फिर असुब उसके वारे में कुछ संकेत दे कर जाती है मित्रो भैरव पुराण के अनुसार घर के सामने कुत्ते का पिसाब करके जाना एक बहुत ही अत्यांती ही असुब घटना मानी गई है तो आपके घर के अंदर प्रवेश कर सकती है यदि आपके साथ कुछ इस तरह की घटना हो रही है तो आपको इसके सीग्र ही कुछ उपाय करना चाहिए मित्रो उपाय के तोर पर आपको काल भैरव अस्टकम का पाठ अपने घर में आवस्स ही करना चाहिए इस तरह की घटना मित्रो सनी की साड़े साती आने की और भी संकेत करता है तो यदि आपके घर में कुछ इस तरह की घटना हुई है कोई भी कुत्ता परिसाप करके चला जाता है तो आपको एक तो काल भैरव अस्टकम का पाठ कर सकते हैं और इसके साथ साथ में आप हनुआ चालीसा का नेमित रूप से पाट अवस्य कर सकते हैं मित्रो जिस भी इंसान के उपर हनुमान जी की क्रपा होती है उसका नव ग्रह कुछ भी नहीं बिगाड पाते तो यदि आपके साथ कुछ इस तरह की घटना हुई है तो आपको काल भैराव अस्टकम एबं मित्रो आपको हनुमान चालीसा का अवस्य ही पाट करना चाहिए और यदि एक कुछ इस तरह की घटना हुई है तो आपको साउल्हानी भी बरतनी चाहिए कुछ समय के लिए तो मित्रो उमीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो हमारे चैनल प्राचीन परंप्रा को सब्सक्राइब लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद